राजद के sudhakar singh के खिलाफ Notice जारी करने के बाद sudhakar singh ने पहली बार बयान दिया है। बिहार के पूर्व कृषि मंत्री रहे sudhakar singh अपने बयानों को लेकर इन दिनों काफी बिहार में सुर्खियों में बने हुए हैं। इसको लेकर जदयू और आरजेडी के बीच बयानबाजी भी शुरू हो गई है। इसके बाद आरजेडी ने sudhakar singh को Notice भेज जवाब मांगा है। वहीं इस मुद्दे पर शुक्रवार को sudhakar singh ने कहा है कि पार्टी की तरफ से Notice भेजा गया है, समय सीमा के अंदर पार्टी के सामने अपना पक्ष रख दूंगा। इसके बाद पार्टी फैसला के अनुसार आगे पार्टी के साथ काम करूंगा। पूर्व कृषि मंत्री रहे बिहार के sudhakar singh ने आगे कहा है कि नीतियों, सिद्धांतों और संविधान से बंधा हुआ हूं। Notice वाला मुद्दा पार्टी के लिए अंदरूनी मामला है। Notice में क्या लिखा गया है और क्या जवाब दूंगा इसका सार्वजनिक रूप से उजागर नहीं मैं तमाम प्रतिक्रिया उजागर कर सकता हूं। लेकिन बता दें कि sudhakar singh nitish kumar पर लगातार हमलावर दिखते हैं। इन दिनों nitish kumar के खिलाफ sudhakar singh मोर्चा खोले हुए हैं। बता दें आपको कि sudhakar singh के दिए गए बयान काफी सुर्खियों में है। sudhakar singh कई मुद्दों को लेकर cm nitish kumar पर हमला बोल रहे हैं, तो वहीं उन्होंने nitish kumar को आड़े हाथों लिया है। तो वहीं लगातार sudhakar singh यह कहते हुए नजर आते हैं कि nitish kumar जो है वो शिखंडी हैं, नाइट वॉचमैन है, तो वहीं कटोरा लेकर भीख मांगने केंद्र के पास पहुंच जाते हैं, केंद्र सरकार से विशेष राज का दर्जा मांगते हैं हाथ फैलाकर कटोरा लेकर। तो वहीं nitish kumar पांच पांच जो है कहीं ना कहीं सरकारी बंगला रखे हुए हैं, ये भी sudhakar singh का बयान आया है। आठ विधायक फ्लैटों को जो है मिलाकर उन्होंने एक कार्यालय बनाया है। nitish kumar कानून को भी नहीं मानते हैं। वहीं इस मुद्दे को लेकर जो है जदयू जो है कहीं ना कहीं sudhakar singh पर कार्रवाई की मांग कर रही थी। वहीं देखा जाए तो इसके बाद आरजेडी की ओर से जो है शो कॉज Notice भेजा गया है। तो वहीं देखा जाए तो आरजेडी के राष्ट्रीय प्रधान महासचिव अब्दुल बारी सिद्दीकी ने बुधवार को कहा है कि sudhakar singh का मामला किसी के माध्यम से लालू यादव को पता चला है और उसके बाद जो है उनके निर्देश पर मैंने sudhakar singh को Notice जारी कर जवाब मांगा है। तो बता दें आपको कि इन दिनों sudhakar singh जो है काफी बिहार में सुर्खियों में है। बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar के खिलाफ लगातार मोर्चा खोले रहते हैं। कभी sudhakar singh कहते हैं कि nitish kumar नाइट वॉचमैन है, शिखंडी हैं, तो वहीं केंद्र सरकार के पास कटोरा लेकर पहुंच जाते हैं, भीख मांगने लगते हैं और कहने लगते हैं कि हमें विशेष राज का दर्जा चाहिए। तो वहीं देखने वाली बात यह होगी कि sudhakar singh पर क्या कुछ कार्रवाई होती है, क्या सच में sudhakar singh पर कार्रवाई होती है, क्योंकि देखा जाए तो Notice जारी किया गया है और कहा गया है कि sudhakar singh इसका जवाब दे। वहीं पूर्व कृषि मंत्री रहे बिहार के sudhakar singh लगातार बिहार में सुर्खियों में बने हुए हैं, क्योंकि देखा जाए तो पहली बार जो है ऐसा उन्होंने नहीं कहा है, पहले भी कई बार nitish kumar हो या फिर बिहार के भ्रष्ट अधिकारी हो, उन पर sudhakar singh ने सवाल खड़ा किया है। और भी तमाम खबरों के लिए N B C twenty four के साथ बने रहें। अगर ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक फॉलो कर ले, ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर करें। अगर वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, वहां भी इसको ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद सभी दर्शकों का।